हाय गाइस, स्वागत है आपका अपना चैनल पैंथर इलेवन। और आज हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान वर्सेस इंग्लैंड के साथ जो ये पांचवा टी ट्वेंटी मुकाबला होने खेला जाएगा अट्ठाईस सितंबर को, जो ये शाम को आठ बजे मैच खेला जाएगा। ये गाइस बिल्कुल भी मिस मत करना, ये मैच आठ बजे खेला जाएगा। गाइस मैं वही बात करता हूँ जो पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच में जो टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए हैं रिसेंट के, उसकी मैं बात करूँ तो पहला मैच जो अभी लास्ट के पच्चीस सितंबर को मैच खेला गया था, जिसमें पाकिस्तान ने मैच को ऑन कर लिया था, एक सौ छियासठ रन बनाया था और एक सौ तिरसठ पे ऑल आउट कर दिया था इंग्लैंड को, जिसमें ये कराची में मैच खेला गया था। और तेईस सितंबर को जो मैच खेला गया था जिसमें इंग्लैंड ने दो सौ इक्कीस रन बनाए थे बीस ओवर में, एक सौ अंठावन पे बीस ओवर में ये इंग्लैंड ने मैच को ऑन कर लिया था और कराची में ये मैच खेला गया था। और बाईस सितंबर की बात करूँ तो इसमें पाकिस्तान ने मैच को ऑन किया था, दो सौ तीन रन बना करके एक सौ निन्यानवे रन इंग्लैंड ने बनाया था, कराची में यह भी मैच खेला गया था। और बीस सितंबर को जो मैच खेले गए थे एक सौ अंठावन रन पहले बैटिंग करते हुए पाकिस्तान ने बनाया था, सेकंड बैटिंग करते हुए एक सौ साठ रन इंग्लैंड ने बनाया और इंग्लैंड ने मैच को ऑन कर लिया था, यह भी कराची में हुआ था। गाइस मैं वही बात करता हूँ दोनों टीमों के बीच जो हेड टू हेड मैचेस खेले गए थे, जिसकी मैं बात करूँ तो ट्वेंटी फाइव मैचेस जो अभी तक खेले गए हैं, जिसमें पाकिस्तान ने एट मैच जीते हुए हैं और इंग्लैंड ने सोलह मैच जीते हुए हैं। टाई कोई भी नहीं रहा और नो रिजल्ट एक रहा, एवरेजिंग कुछ भी नहीं रहा। गाइस मैं वही बात करता हूँ, आप मेरे यूट्यूब चैनल पर अभी नए हो तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना। और गाइस अभी तक आपने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लेना, सर्च कर लेना at the rate Panther eleven A B C और ज्वाइन कर लेना। और गाइस ज्वाइन करने के लिए दो ऑप्शन और भी है आपके पास, या तो कमेंट सेक्शन में लिंक पिन किया हुआ है वहां से आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हो, या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वहां से आप ज्वाइन कर सकते हो हमारे Telegram Channel को, क्योंकि फाइनल टीम जो होगी वो हमारे Telegram Channel पर ही आएगी। एस एल हो या जीएल टीम, ये दोनों टीम हमारे Telegram Channel पे आएगी। बहुत सारे टीम हमारे Telegram Channel पे आती है, आप जाकर चेक भी कर सकते हो। चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। गाइस हम वही बात करते हैं जो आज की पिच रिपोर्ट रहने वाली है, जो मैच होना खेला जाएगा। गाइस ये मैच खेला जाएगा गद्दाफी के क्रिकेट ग्राउंड पे लाहौर पे ये मैच खेला जाएगा और ये मैच काफ़ी अच्छा होने वाला है, पांचवा मुकाबला है। और गाइस वही बात करूँ तो यहाँ की टेम्परेचर छब्बीस से सत्ताईस डिग्री सेल्सियस रहने वाली है और यहाँ पे रैन की चांसेस नहीं है, बैटिंग पिच है और यहाँ पे थोड़ा सा हवा यहाँ पे थोड़ा रहने वाला है। और गाइस मैं वही बात करूँ, प्रीवियस यहाँ पे कुछ मैच खेला गया है, चौदह मैच, जिसमें नौ मैच पहले बैटिंग वाले जीते हुए हैं और बॉलिंग फर्स्ट वाले फाइव मैच जीते हुए हैं। फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोरिंग एक सौ इकसठ रहा है और सेकेंड इनिंग के एवरेज स्कोरिंग जो रहे हैं एक सौ तैंतालीस रहे हैं। हाईएस्ट टोटल जो बने हुए वन नाइन्टी सेवन बने हुए, लोएस्ट टोटल एक सौ एक बने हुए हैं। हाईएस्ट टोटल चेस हुए वन सेवेंटी सिक्स और लोएस्ट टोटल डिफेंड हुए एक सौ छब्बीस डिफेंड हुए हैं। गाइस मैं वही बात करता हूँ जो पाकिस्तान टीम की प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन रहने वाली है उसकी मैं बात करूँ तो पाकिस्तान के तरफ से जो मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम, हैदर अली, इफ्तिकार अहमद, खुशदिल शाह, मोहम्मद नवाज, शान मकसूद या आसिफ अली, दोनों में से कोई एक नजर आएंगे। शादाब खान या उमेर कादिर, तो उमेर कादिर भी मोस्टली चांसेस है ये खेलेंगे। और वहीं मोहम्मद वसीम जूनियर, मोहम्मद हसनैन और हरीश रऊफ, ये आपके पाकिस्तान की तरफ से प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन खेलते हुए नजर आएंगे। गाइस मैं वही बात करता हूँ पाकिस्तान टीम की टीम प्रीव्यू की मैं बात करता हूं तो सबसे पहले मोहम्मद रिजवान की बात करता हूं। मोहम्मद रिजवान जिन्होंने हेड टू हेड में बारह मैचेज खेले हुए हैं, नाइन इनिंग्स में इन्होंने बैटिंग किया, चार सौ अंठावन रन बनाया हुआ है, हाईएस्ट इनका अठासी रहा है और स्ट्राइक रेट काफ़ी अच्छा रहा है, एक सौ छियालीस का रहा है। गाइस वहीं टी ट्वेंटी बैटिंग की बात करूँ कैरियर में तो इन्होंने एक सौ संतानवे मैच में एक सौ अड़सठ इनिंग्स में इन्होंने बैटिंग किया, पाँच हज़ार चार सौ बयालीस रन बनाया हुआ है, एक सौ चार इनका हाईएस्ट रहा है not out और वो स्ट्राइक रेट एक सौ अट्ठाईस का रहा है। गाइस वहीं रिसेंट मैच की बात करूँ तो इन्होंने एट एट एटी एट और sixty eight fifty five fourteen और ट्वेंटी बनाया हुआ है। काफ़ी अच्छे प्लेयर है, आज आप इनके साथ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी जा सकते हो, बहुत अच्छे प्लेयर हैं और ये ओपन भी करते हैं और पाकिस्तान टीम के विकेट कीपर भी है। गाइस मैं वहीं बात करता हूं बाबर आजम की, जो ओपन करते हैं मोहम्मद रिजवान के साथ, टीम के कैप्टन भी है। इन्होंने हेड टू हेड में बारह मैचेस खेले हुए, ग्यारह इनिंग्स में बैटिंग किया हुआ, चार सौ साठ रन बनाया हुआ। हाईएस्ट की बात करें तो एक सौ दस रन जो इसी सीरीज में बनाया हुआ है। गाइस मैं वहीं बात करता हूँ स्ट्राइक रेट तो इनका एक सौ बावन का स्ट्राइक रेट रहा है। और गाइस मैं वहीं बात करता हूँ टी ट्वेंटी बैटिंग करियर की तो इन्होंने दो सौ उनतीस मैचेस खेले हुए हैं और इनिंग्स की बात करूँ तो दो सौ उन्नीस इनिंग में इन्होंने बैटिंग किया हुआ है, रन इन्होंने आठ हज़ार चार रन बनाया हुआ है और हाईएस्ट स्कोरिंग की बात करें तो एक सौ बाईस बनाया हुआ है और स्ट्राइक रेट इनका रहा है एक सौ अट्ठाईस का रहा है। और रिसेंट के मैच की जो इनका परफॉर्मेंस रही है एट थर्टी एट और वन हंड्रेड टेन रहा है जो not out रहे हैं और थर्टी वन रहा है, फाइव और थर्टी रहे हैं। बहुत अच्छे प्लेयर है, आप अपने टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी इनको पिक कर सकते हो। गाइस वही बात करता हूँ हैदर अली। हैदर अली कोई खास परफॉर्म नहीं किए, हेड टू हेड में इन्होंने चार मैचेज खेले, तीन इनिंग्स में बैटिंग का चांस मिला, सिक्सटी एट रन बनाया हुआ है, स्ट्राइक रेट इनका डेढ़ सौ का रहा है। वहीं टी ट्वेंटी बैटिंग करियर की बात करूँ तो एट्टी फोर मैचेज खेले हुए हैं, सेवेंटी नाइन इनिंग में इन्होंने बैटिंग किया हुआ है और रन इन्होंने one hundred seventy one thousand seventy seven hundred forty run बनाया हुआ है, नाइन्टी वन इनका हाईएस्ट रहा है, not out रहा है, स्ट्राइक रेट वन इनका जो रहा है वन थर्टी फाइव का रहा है। गाइस वहीं रिसेंट मैच की बात करूँ तो इनका कोई खास परफॉर्म नहीं रहा, तो आप हैदर अली को ड्रॉप कर सकते हो, हो सकता है इनको साइन मकसूद आप इनको पिक कर लेना। गाइस मैं वही बात करता हूँ इफ्तिकार अहमद को, तो इफ्तिकार अहमद भी अच्छे प्लेयर है, बॉलिंग भी कराते हैं, बैटिंग भी कराते हैं, बैटिंग की चांस मिलता है तो बैटिंग कर लेते हैं। पाँच मैच हेड टू हेड में खेला हुआ है, तीन इनिंग्स में बैटिंग का चांस मिला, फोर्टी टू रन बनाया हुआ है। और वहीं टी ट्वेंटी बैटिंग की बात करूँ तो इन्होंने एक सौ इकहत्तर मैचेज में जो बैटिंग किया, इन्होंने एक सौ छप्पन इनिंग्स में बैटिंग किया हुआ है, तीन हज़ार तीन सौ आठ रन बनाया हुआ है, एवरेज इनका एक सौ पच्चीस का रहा। लास्ट के पांच मैच की जो रिकॉर्ड्स रही है six twenty eight thirty two और थर्टीन और थर्टी रहा है, अच्छे है। और बॉलिंग अगर कराते हैं विकेट्स मिल गया तो आपके लिए बेनिफिट्स रहेगा। खुशदिल शाह की बात करूँ तो ये बैट्समैन है, बॉलिंग नहीं करा रहे हैं, बट कुछ मैच में इनको बॉलिंग कराते हुए मैंने देखा था। हेड टू हेड में इन्होंने पांच मैचेस खेले हुए, तीन इनिंग्स में बैटिंग किया हुआ है, छत्तीस रन बनाया हुआ है। गाइस मैं वही बात करता हूँ कैरियर में इन्होंने बैटिंग किया हुआ है एक सौ तीन मैचेज में किया हुआ है, एक सौ तेरह मैचेस खेले हुए हैं, दो हज़ार पचपन रन बनाया हुआ है, स्ट्राइक रेट इनका एक सौ तैंतीस का रहा है, हाईएस्ट इनका हंड्रेड रहा है। गाइस मैं वही बात करता हूँ रिसेंट में इन्होंने ट्वेंटी नाइन बनाया हुआ है, टू फाइव फाइव, काफ़ी अच्छा परफॉर्म नहीं रहा खुशदिल शाह, आउट ऑफ फॉर्म में है, इनका डाउन भी थोड़ा सा नीचे है, तो आप इनको चाहो तो आप अपने जी एल एस एल दोनों से ड्रॉप कर सकते हो। वहीं मैं बात करता हूँ मोहम्मद नवाज की, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, ऑलराउंडर सेक्शन में आपको दिख जाएंगे। हेड टू हेड में बात करूँ तो चार मैच में तीन इनिंग्स में इन्होंने बॉलिंग भी किया और बैटिंग भी किया, चौबीस रन बनाया, हाईएस्ट इनका फोर रहा। विकेट्स की बात करो तीन विकेट्स लिए और बैटिंग स्टैट्स की बात करो तो एक सौ नवासी मैच में एक सौ तैंतीस मैच में इन्होंने बैटिंग का चांस मिला, दो हज़ार बासठ रन बनाए हुए हैं। गाइस वहीं बात करो एक सौ पच्चीस इनका स्ट्राइक रेट रहा और बॉलिंग की बात करो तो एक सौ पचहत्तर मैचेज में इन्होंने बॉलिंग किया, एक सौ तिरपन इन्होंने विकेट्स लिया हुआ है। इकोनॉमिक इनका सेवन पॉइंट थ्री नाइन रहा। लास्ट के पाँच मैच की जो रिकॉर्ड्स रही है नाइन्टी नाइन और ट्वेंटी सिक्स और फोर फोर्टी टू रहा है, तो कोई खास परफॉर्म नहीं रहा, बट ये चार ओवर बॉलिंग कराते हैं और हो सकता है पाकिस्तान के पहले विकेट गिर जाए तो आप इनको पिक कर लेना, मोहम्मद नवाज को चांस मिल सकता है बैटिंग का। आसिफ अली की बात करूँ तो इनका कोई खास परफॉर्म नहीं रहा, हेड टू हेड में इन्होंने तीन मैचेज खेले हुए हैं तो इनका कोई खास परफॉर्म नहीं, आप इनको ड्रॉप कर सकते हो। वहीं बात करता हूँ सदाब खान इस सीरीज़ में नहीं खेल रहे हैं। वहीं मैं बात करता हूँ नसीम शाह को भी लास्ट के दो तीन मैच में खेलने का चांसेस नहीं मिला, तो नसीम शाह हो सकता है अगर प्ले करेंगे तो आप इनको पिक कर लेना, अच्छे प्लेयर है। गाइस मैं वहीं बात करता हूँ मोहम्मद हसनैन की, तो लास्ट के मैचेस में इनका परफॉर्म काफ़ी अच्छा रहा, हेड टू हेड में इन्होंने सात मैच खेले, छः इनिंग्स में बॉलिंग किया हुआ है और इन्होंने दो इनका हाईएस्ट रहा, इकोनॉमिक इनका नाइन का रहा और एट्टी नाइन अपने कैरियर में टी ट्वेंटी में बॉलिंग किया हुआ है, अट्ठासी इनिंग्स में बॉलिंग किया हुआ है, एक सौ सात विकेट्स लिया है। इनका इनका जो इकोनॉमिक रहा है एट पॉइंट फाइव फाइव का रहा है। लास्ट के पांच मैच की जो, जो रिकॉर्ड्स रही है सभी में इन्होंने विकेट्स लिया हुआ है, तो आप मोहम्मद हसनैन को पिक कर सकते हो। वहीं बात करते हैं हरीश रऊफ की, तो हरीश रऊफ भी बहुत अच्छे बॉलर हैं, नौ मैच इन्होंने प्ले किया हेड टू हेड में और इन्होंने बारह विकेट्स लिए हुए हैं। हाईएस्ट जो इनका विकेट रहा थ्री रहा और इकोनॉमिक जो रहा सेवन पॉइंट फाइव का रहा। टी ट्वेंटी बॉलिंग करियर की बात करूँ तो इनका जो रहा एक सौ उनतीस मैचेस खेले हुए हैं और इनका जो परफॉर्म रहा एक सौ सत्ताईस इनिंग्स में इनको बॉलिंग करने का चांस मिला और इन्होंने एक सौ बहत्तर विकेट्स लिए। इकोनॉमिक इनका एट पॉइंट थ्री एट का है, हाईएस्ट इनका फाइव विकेट्स है और रिसेंट के मैच में सभी मैच में इन्होंने विकेट्स लिया हुआ, अच्छे विकेट टेकर बॉलर है, तो आप इनको अपने टीम में पिक कर लेना, पहले बॉलिंग करें या पहले बैटिंग करें पाकिस्तान, आप इनको पिक कर लेना। वहीं मैं बात करता हूँ इंग्लैंड टीम के टीम की प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन जो आज के मैच में रहने वाली है उसकी मैं बात करूँ तो इंग्लैंड की तरफ से एलेक्स हेल खेलते हुए आज हो सकता दिखे और फिलिप साल्ट, वहीं डेविड मलान, बेन डकेट या Will Jacks आज नजर आएंगे, हैरी ब्रुक्स और Moeen Ali, Sam Curran, David Willey और लुक मार्कवुड रहने वाले और आदिल रशीद रहने वाले, आर टोपली रहने वाले। गाइस मैं वही बात करता हूँ इंग्लैंड टीम की जो टीम प्रीव्यू रहने वाली है उसकी मैं बात करता हूँ। एलेक्स हेल बहुत अच्छे प्लेयर है, आज अगर खेलते हैं हेड टू हेड की बात करूँ तो पाँच मैच में पाँच इनिंग्स में बैटिंग किया, बानवे रन बनाए हुए, कोई खास परफॉर्म नहीं किया हेड टू हेड में, बट प्लेयर बहुत अच्छे हैं, आप इनको पिक कर सकते हो। रिसेंट के भी फॉर्म में, रिसेंट के मैच में भी कोई खास परफॉर्म नहीं किया, छब्बीस एट और अड़तीस एट एट और सिक्स किया हुआ है। तो आज अगर लेकिन प्ले करते हैं तो इनको अपने टीम में जगह दे देना S L plus G L team में। वहीं फिलिप साल्ट की बात करूँ तो ये विकेट कीपर है, कोई खास परफॉर्म नहीं कर रहा है रिसेंट के मैच से। हेड टू हेड में इन्होंने चार इनिंग्स में बैटिंग किया हुआ, चार मैचेज भी खेले हुए, तीस फिफ्टी सिक्स रन बनाए हुए, स्ट्राइक रेट इनका एक सौ ग्यारह का रहा है, कोई खास नहीं रहा, बट इन इनका जो कैरियर का स्ट्राइक रेट काफ़ी अच्छा रहा है, एक सौ पचास का स्ट्राइक रेट रहा है, एक सौ साठ मैचेज खेले, एक सौ छप्पन इनिंग्स में बैटिंग किया, तीन हज़ार छः सौ छियासी रन बनाया हुआ, हाईएस्ट इनका जो रहा है सेवेंटी एट रहा। तो फिलिप साल्ट को भी आप अपने जी एल टीम में ट्राई कर सकते हो। गाइस वही बात करता हूँ डेविड मलान की, तो डेविड मलान लास्ट मैच नहीं खेला था, बट कोई लास्ट के मैच में भी अच्छा परफॉर्म दो तीन मैच में नहीं किया है, बट अच्छे प्लेयर हैं।
इनका डाउन थोड़ा सा ऊपर है, फर्स्ट डाउन बैटिंग करने आते हैं और ये हेड टू हेड में इन्होंने एट मैच खेला हुआ है, एक सौ इकतीस रन बनाया हुआ है और स्ट्राइक रेट एक सौ पाँच। पाकिस्तान के खिलाफ इनका कोई खास परफॉर्म नहीं रहा। ये वहीं मैं बात करूँ टी ट्वेंटी बैटिंग करियर की तो इन्होंने सात हज़ार पाँच सौ उनासी रन बनाया है दो सौ चौहत्तर इनिंग्स में, स्ट्राइक रेट इनका एक सौ उनतीस का रहा है। गाइस मैं वहीं बात करता हूँ बेन डकेट की, तो बेन डकेट चार मैच हेड टू हेड खेले हुए हैं, इनका एक सौ पचपन रन बनाया हुआ है, सत्तर इनका हाईएस्ट रहा है इसी सीजन में, ये ये जो सीरीज चल रही है इसमें, और एक सौ साठ के स्ट्राइक रेट से इन्होंने रन बनाया। टी ट्वेंटी बैटिंग करियर की बात करूँ तो एक सौ इकहत्तर मैचेस में एक सौ इनिंग्स एक सौ तिरसठ इनिंग्स में इन्होंने बैटिंग किया, चार हज़ार एक सौ इक्यासी रन बनाया हुआ है, हाईएस्ट इनका छियानवे का रहा है, स्ट्राइक रेट इनका एक सौ छत्तीस का रहा है और लास्ट के पाँच मैच की रिकॉर्ड्स इनका काफ़ी अच्छा रहा है। तो आप बेन डकेट अगर प्ले करते हैं तो बेन डकेट को ले लेना, अगर पहले बैटिंग करती है इंग्लैंड तो इनको चांस मिल सकता है, अगर इंग्लैंड की विकेट एक दो गिर जाए तो। वहीं मैं बात करता हूँ हैरी ब्रुक्स बहुत तेज़ खेलते हैं और काफ़ी इस सीरीज में अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और लास्ट के चार मैच इन्होंने प्ले किए हैं, इनिंग्स चार हेड टू हेड में चार इनिंग्स में बैटिंग किया हुआ है, एक सौ अट्ठासी रन बनाया हुआ है, हाईएस्ट इनका इसी सीरीज में अठासी का रहा है, एक सौ तिरसठ का स्ट्राइक रेट रहा है। गाइस इन्होंने तिरासी इनिंग्स में बैटिंग के बाद दो हज़ार दो सौ सत्तर रन बनाया हुआ और इनका एक सौ उनचास का स्ट्राइक रेट रहा है। कैरियर बहुत अच्छा है, बहुत तेज़ रन बनाया हुआ है, इक्यासी और सेवेंटी थर्टी फोर थर्टी वन और ट्वेंटी नाइन काफ़ी अच्छा रहा। बैक का भी इनका रिकॉर्ड बहुत बढ़िया रहा। गाइस मैं वही बात करता हूँ मोइन अली, लास्ट के मैच में इन्होंने बॉलिंग नहीं किया था, बैटिंग का चांस नहीं मिला था। वहीं मैं बात करता हूँ हेड टू हेड की, तो बारह मैचेज इन्होंने खेला हुआ है और बारह इनिंग्स में इनको बैटिंग का चांस मिला, दो सौ पाँच रन बनाया हुआ है, वहीं स्ट्राइक रेट एक सौ सात का रहा है। और बैटिंग स्टैट्स की बात करूँ तो इन्होंने तिरपन मैचेज में आठ सौ बिरासी रन बनाया हुआ है एक सौ तैंतालीस के स्ट्राइक रेट से। वहीं टी ट्वेंटी बॉलिंग की बात करूँ तो इन्होंने इक्यावन इनिंग में इनिंग में बॉलिंग किया हुआ है, चालीस विकेट्स लिए हुए, इकोनॉमिक इनका एट पॉइंट टू नाइन का रहा है। रिसेंट के मैच में इन्होंने उनतीस रन बनाया हुआ है, बाकी पचपन और ग्यारह रन बनाया हुआ है। विकेट्स की बात करूँ तो इनको रिसेंट के दो तीन मैच में विकेट्स नहीं मिला, बाकी इनके पहले वाले विकेट एशिया कप में इनको विकेट्स बाकी इनको पहले के मैच में इनको विकेट्स मिला हुआ था। गाइस मैं वही बात करता हूँ सैम करन की, तो अच्छे ऑलराउंडर है और गाइस ये लास्ट के मैच में नहीं प्ले किए थे, हेड टू हेड में इन्होंने तीन मैच प्ले किया हुआ है, दो विकेट्स लिए हुए हैं। वहीं बैटिंग करियर की बात करूँ तो एक एक हज़ार छः सौ बिरानवे रन बनाया हुआ है, एक सौ छत्तीस के स्ट्राइक रेट से बनाया हुआ है। और टी ट्वेंटी बॉलिंग की मैं बात करूँ तो इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया हुआ है और इन्होंने जो दो सौ तेईस विकेट्स लिया हुआ है। तो आप सैम करन अगर प्ले करते हो तो आप अपने टीम में इनको ट्राई कर सकते हो। गाइस मैं वहीं बात करता हूँ डेविड विली की, तो डेविड विली भी अच्छे ऑलराउंडर है, लेकिन अभी आपको ये बॉलिंग सेक्शन में दिख जाएंगे। वहीं मैं बात करता हूँ इनके करियर की, तो इन्होंने हेड टू हेड में एट मैच में सिक्स इनिंग में इन्होंने बैटिंग के बाद छियालीस रन बनाया हुआ है। और बॉलिंग करियर की बात करूँ तो इन्होंने टोटल दो सौ उनतीस विकेट्स लिए हुए, इकोनॉमिक इनका सेवन पॉइंट नाइन का रहा है। और लास्ट के मैच में इन्होंने विकेट्स नहीं मिला था, लास्ट के कुछ मैच में इनका परफॉर्म कोई खास नहीं रहा। आर टोपली काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं इस सीरीज़ में और अच्छा विकेट्स निकाल के इंग्लैंड को दे रहे हैं, हर मैच में ये विकेट्स निकाल रहे हैं।
दो हेड टू हेड की बात करूँ तो दो मैच में इन्होंने प्ले किया, दो इनिंग्स में बॉलिंग भी किया, तीन विकेट्स लिए। और वहीं बात करूँ अपने कैरियर की तो इन्होंने चौहत्तर मैचेज में बॉलिंग किया, नाइन्टी विकेट्स लिए हुए हैं। वहीं इनका जो लास्ट के मैच का जो रिकॉर्ड्स रहा है टू वन वन और टू वन रहा, काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड्स रहा। गाइस मैं वहीं बात करता हूँ मार्क वुड की, तो मार्क वुड भी बहुत अच्छे प्लेयर है। वहीं इन्होंने जो है एट्टी सेवेंटी फोर विकेट्स लिए हुए हैं और छः इनका रिसेंट के इस सीरीज़ में जो चार इनिंग्स में इन्होंने बॉलिंग किया हुआ है, इसमें इनका इकोनॉमिक रहा। लास्ट के मैच में इनको तीन विकेट्स मिला था, इससे प्रीवियस इनको विकेट्स नहीं मिला था, एक विकेट्स इससे पहले भी लिए थे। अगर इंग्लैंड पहले बॉलिंग करती है तो आप इनको जरूर ट्राई कर लेना। आदिल रशीद की बात करूँ तो आदिल रशीद को भी लास्ट के दो लास्ट के मैच में दो विकेट्स मिला था। हेड टू हेड की बात करूँ तेरह मैच खेले, ग्यारह इनिंग्स में बॉलिंग किया, चौदह विकेट्स लिए, इकोनॉमिक इनका सेवन पॉइंट सिक्स नाइन का रहा। करियर में इन्होंने दो सौ चौवन विकेट्स लिए हैं दो सौ इक्कीस इनिंग्स में और इनका करियर का इकोनॉमिक जो रहा सेवन पॉइंट फाइव नाइन का रहा। गाइस मैं वहीं बात करता हूँ रिचर्ड्स ग्लेसन जो दो मैच से नहीं प्ले कर रहे हैं और इन्होंने हेड टू हेड में दो मैचेज ही खेले हुए, कोई विकेट्स इनको नहीं मिला था, कोई खास परफॉर्म नहीं रहा था। प्ले करेंगे तो आप अपने जीएल टीम में एक आध में ट्राई कर लेना, बट इनको चाहो तो आप ड्रॉप कर सकते हो। गाइस मैं वही बात करता हूँ जो आज के पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच जो टीम कंपैरिजन की बात करूँ तो टीम कंपैरिजन में जो विनिंग की चांसेस है वो पचपन परसेंट चांसेस पाकिस्तान की है जो विन करेगी मैच की, जो ये गद्दाफी स्टेडियम में मैच खेला जाएगा। गाइस वही बात करता हूँ इंग्लैंड की तरफ से पैंतालीस परसेंट चांस है मैच को विन करने की, क्योंकि ये दौरा जो इंग्लैंड की जो टूर है वो पाकिस्तान में हो रही है और ये मैच जो खेला जाएगा लाहौर के गद्दाफी स्टेडियम में मैच खेला जाएगा। बैटिंग पिच है, अच्छा परफॉर्म होगा वहाँ पे, अच्छा रन भी बनेगा। सेट टीम की बात करूँ गाइस तो आज की जो सेट टीम रहने वाली हमारी, वही मैं बात करूँ तो मैंने विकेट कीपर सेक्शन में मैंने मोहम्मद रिजवान को captain as captain pick किया हुआ है। वहीं बैट्समैन की बात करूँ तो Babar Azam, Shan Masood, Ben Duckett, Harry Brooks, Will Jack. वहीं मैं ऑलराउंडर सेक्शन में मोइन अली, मोहम्मद नवाज, आर टोपली और मोहम्मद हसनैन, हारिस रऊफ को पिक किया हुआ है। गाइस कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करूँ तो मैंने कैप्टनसी जो लिया हुआ है वो मोहम्मद रिजवान को कैप्टनसी लिया हुआ है, वाइस कैप्टनसी मैंने बाबर आजम को लिया। आप चाहो तो वाइस कैप्टनसी आप Will Jack के भी साथ जा सकते हो, या आज हो सकता है कि एलेक्स हेल खेले तो आप इनको हैरी ब्रुक्स को ड्रॉप करके एलेक्स हेल को पिक कर लेना। ये हमारी सेट टीम है। फाइनल टीम जो आने वाली है वो हमारे Telegram Channel पे ही आएगा, इसलिए बिल्कुल भी मिस मत करना। हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने के लिए आपको ऑलरेडी मैंने बताया हुआ है तीन ऑप्शन है, या तो सर्च कर लेना at the rate Panther eleven A B C और ज्वाइन कर लेना, या आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो, या कमेंट सेक्शन में लिंक पिन किया हुआ है आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि final S L team, G L team और जो भी इन्फॉर्मेशन वगैरह वो होगा वो हमारे Telegram Channel पर ही आएगा, इसलिए बिल्कुल भी मिस मत करना, ज्वाइन कर लेना। Thank you for watching this video. Please keep your support with Panther eleven.